नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 4 और 5 मई का The Hindu newspaper और पीआईबी का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। देखिए हमारा पूरे महीने का करंट अफेयर 7 पेज का पीडीएफ होता है और फ्री में आपको हमारे Telegram channel daily the Hindu note search कर लेना, लिंक भी नीचे मिलेगा। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे पिछड़ा वर्ग के लिए राष्ट्रीय आयोग जो है national commission for backward class, ये चर्चा में है, तो इसके बारे में बेसिकली बात करते हैं। देखिए केंद्र सरकार के द्वारा 1993 के अधिनियम के द्वारा सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के तहत इसको बिल्कुल इसके अंडर में, इस मंत्रालय के अंडर में ये जो पिछड़ा वर्ग आयोग है ये आता है और इसके अध्यक्ष जो हैं श्री हंसराज अहीर हैं। SSC और बैंकिंग के एग्जाम में ये चीजें डायरेक्ट पूछ लेते हैं कि भैया इसके चेयरमैन कौन है, अध्यक्ष कौन है, ठीक है भैया। दूसरा, ये जो आयोग है इसको संवैधानिक दर्जा है, कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा है इसको बिल्कुल, और किससे मिला था, 102वां संविधान जो संशोधन अधिनियम है उससे, और अनुच्छेद 338 कैपिटल बी बिल्कुल जोड़ा गया। अब देखिए अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और अन्य जो सदस्य हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और इस आयोग के पास सिविल न्यायालय की सभी शक्तियां हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे कुआगम महोत्सव के बारे में। कुआगम महोत्सव के बारे में बात करें तो देखिए Tamil Nadu में ट्रांसजेंडर महोत्सव है ये बिल्कुल, जो हमारे ट्रांसजेंडर भाई बहन है वो बिल्कुल इस महोत्सव इसको मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं। कुम्मी नृत्य भी वो इस दिन, इस त्योहार में बिल्कुल करते हैं और कुम्मी नृत्य आपको नृत्य जो है Tamil Nadu और केरल में देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे लेप्रोसी के बारे में, कुष्ठ रोग के बारे में, ठीक है। तो देखिए कुष्ठ रोग के बारे में काफी आपको जो हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल हैं गांव में आपको काफी देखने को मिलता होगा कि हॉस्पिटल के बाहर बड़े-बड़े होर्डिंग्स लगे होते हैं, कुष्ठ रोग को दिखाया भी जाता है उस पर। तो देखिए सबसे पहली बात तो आप एक नोटिस करना, कभी भी आप बड़े या रेलवे स्टेशन, बड़ा हो या छोटा, रेलवे स्टेशन के बाहर कहीं पे भी जाए आप अपने शहर में, तो वहां पे बैनर जरूर सरकार लगाती है, जो भी योजना वो लेके आती है, कल्याणकारी योजनाएं जो भी लेके आती है, तो भैया उस बैनर को जरूर देखना। बहुत बार पीसीएस के एग्जाम में डायरेक्ट एक दो क्वेश्चन उस सरकारी जगह पे लगे हुए बड़े होर्डिंग से डायरेक्ट देखने को मिलता है। राजस्थान Civil service में डायरेक्ट खुद हुआ है, ठीक है। मैं किसी के साथ गया हुआ था वहां पे एग्जाम जो आरएस का था उसके लिए, तो वहां पे direct question as it is था जो रेलवे स्टेशन पे हम उतरे। और सेम केस हुआ था यूपी पीसीएस के एग्जाम में, जी ट्वेंटी का सेम होर्डिंग लखनऊ में लगा हुआ था जहां पे हम ठहरे थे और रेलवे स्टेशन के बाहर, और एज it is paper में था। तो बहुत बार ऐसी चीजों को नहीं आपको दरकिनार करना है, ध्यान रखना है, ठीक है। तो कुष्ठ रोग के बारे में बात करें तो देखिए त्वचा और तंत्रिकाओं को प्रभावित करता है ये बिल्कुल, ये एक संक्रामक रोग है। बैक्टीरिया माइकोबैक्टीरियम लेप्रे के द्वारा ये बिल्कुल होता है और भारत सरकार ने इसको रोकने के लिए राष्ट्रीय कुष्ठ उन्मूलन कार्यक्रम भी चलाया हुआ है, ठीक है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है बिल्कुल ये। और इसको, ये जो रोग है इसको हैंसेन रोग के नाम से भी जाना जाता है।
ये उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग है और उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में आम तौर पे देखा जाता है और ये सभी उम्र के लोगों को प्रभावित करता है, ठीक है। हिंदी मीडियम में ऐसे वाला करंट अफेयर इतने कम शब्दों में और इतना अच्छा आपको खुद पता चल जाएगा भैया क्या वैल्यू है क्या नहीं है, ठीक है। थोड़ा लेट हो जाते हैं और कोशिश रहेगी मेरी कि शाम को, हर शाम को आठ बजे आपके पास उस दिन का वीडियो लेके आएंगे, क्योंकि बहुत दिन भर काम रहता है, मॉर्निंग में भी वीडियो अपलोड करना होता है इंग्लिश मीडियम का, ठीक है। देखिए राष्ट्रीय कंपनी कानून न्यायाधिकरण, ठीक है, एनसीएलटी के बारे में अब बात करते हैं। तो देखिए ये क्या है, अर्ध न्यायिक निकाय है, कॉरपोरेट विवादों से निपटने के लिए बिल्कुल है। कंपनी अधिनियम 2013 द्वारा 2016 में गठित होता है ये। और ये देखिए बालकृष्ण इराडी समिति की सिफारिशों पर आधारित है, मतलब इसकी वजह से ये आया, ठीक है, आधारित है सिफारिशों पे ये। दूसरा हम बात करेंगे अब कृत्रिम के बारे में। ये कृत्रिम क्या है, ये वैसे वाला कृत्रिम नहीं है, ये कृत्रिम बिल्कुल अलग है। देखिए ओला, ओला क्या है, ओला ओला वो वाला नहीं है, ओला वाली जो इलेक्ट्रिक स्कूटी आती है, उबर ओला, ये वाला ओला है। तो देखिए ओला के जो संस्थापक हैं भाविश अग्रवाल की कृत्रिम भारत की पहली एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूनिकॉर्न ने अपना एंड्रॉयड ऐप जो है वो पेश किया है। लेकिन आपको याद रखना है ये कृत्रिम जो है किसकी है, ओला की है। ओला के संस्थापक कौन है, भाविश अग्रवाल। तो ये कृत्रिम जो है एआई यूनिकॉर्न है, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे, देखिए प्रवास के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन, जिसको अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन संगठन के नाम से जाना जाता है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में होती है। संयुक्त राष्ट्र प्रणाली का भाग बिल्कुल ये है। मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। प्रवास के क्षेत्र में अग्रणी अंतर सरकारी संगठन है बिल्कुल। फ्रेड पेरी कप के बारे में बात करेंगे अब। देखिए टेनिस से संबंधित है ये और इटली ने भारत को हराया है, इसीलिए भैया काम का बन जाता है। तो ये वाला कप किस चीज से संबंधित है, टेनिस से है, ठीक है। तो खेल जगत की दुनिया की एक दो खबरें एग्जाम में पूछ लेते हैं। अब हम बात करेंगे चार जो मई की न्यूज की खबरें हैं। देखिए अंतर्राष्ट्रीय सूर्य दिवस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। इंटरनेशनल संडे, संडे इंग्लिश की बात करें तो रविवार वाला संडे नहीं, सूर्य दिवस बिल्कुल जैसा लिखा गया है। अंतर्राष्ट्रीय सूर्य दिवस तीन मई को मनाया जाता है और हरियाली भरा और स्वस्थ ग्रह को बढ़ावा देने में सौर ऊर्जा के लाभों का वार्षिक अनुस्मारक करना, ठीक है, मेनली इसका काम है सौर ऊर्जा को बढ़ावा देना और कुछ इतना खास नहीं। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल सोलर अलायंस, अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन, ठीक है। तो देखिए इसका मुख्यालय गुरुग्राम, हरियाणा का गुड़गांव गुरुग्राम है जो भारत में पड़ता है बिल्कुल। और एक वर्ड अगर आपको एग्जाम में प्रीलिम्स में कहीं दिखाई दे कि टुवर्ड्स हंड्रेड स्ट्रेटजी, हजार की रणनीति की ओर निर्देशित, ये जो है ये इंटरनेशनल सोलर अलायंस अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन से संबंधित है भैया, तो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। दो हज़ार पंद्रह में भारत और फ्रांस के द्वारा यूएनएससी जो है पेरिस में इसका शुभारंभ होता है, यूनाइटेड नेशन का क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस होता है पेरिस में, वहां पे बिल्कुल इसका शुभारंभ किया जाता है। भारत और फ्रांस मिलकर 2015 में इसको लॉन्च करते हैं, याद रखना। अब हजार बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश 2030 तक करना, हजार गीगावाट सौर ऊर्जा क्षमता स्थापित करना, ये भी इसका टारगेट है बिल्कुल गठबंधन का, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का। और महानिदेशक आईएसए का, का जो कार्यकाल है वो चार वर्ष का है भैया। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के जो महानिदेशक हैं कार्यकाल उनका चार वर्ष है और पुनः चुनाव के लिए पात्र हैं, वो दोबारा से चुने जा सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय समुद्री सूचना सेवा केंद्र, ठीक है। तो इसके बारे में बात करें तो देखिए 1999 में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त निकाय के रूप में स्थापित किया गया इसको बिल्कुल। यूनेस्को का अंतर सरकारी समुद्र विज्ञान आयोग संयुक्त राष्ट्र का निकाय है, ठीक है। और इसका मेनली काम है समाज, उद्योग और सरकारी एजेंसियों को सर्वोत्तम संभव महासागरीय जानकारी और सलाहकार सेवाएं प्रदान करना। मतलब भैया समुद्र से रिलेटेड जो एडवाइजरी जारी करना है उसके बारे में इंफॉर्मेशन देना, क्या कुछ होने वाला है वो सब ये बिल्कुल सेवा केंद्र करता है। और इसका हेडक्वार्टर के बारे में बात करें, इसका कहाँ पे क्या हैदराबाद में स्थित है, ये भी याद रख लेना ये, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे छत्तीसगढ़ की महतारी वंदन योजना चर्चा में है। इलेक्शन कमीशन ने अभी आके कहा था कि भैया गारंटी की चीजें आप यूज नहीं कर पाएंगे, अपना जो मैनिफेस्टो देती हैं ये पॉलिटिकल पार्टियां। तो महतारी वंदन योजना छत्तीसगढ़ की है, महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान करना इसका काम है। विश्व प्रेस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण है भैया ये, ठीक है, तो आपको <clears throat> पता होना चाहिए, ठीक है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, भारत की रैंक 2023 में 161 से सुधरकर 2024 में एक सौ उनसठ हो गई है, 159 हो गई है भारत की रैंक। तो अब 2024 में कितनी है याद रखना है। और इस प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक को जारी किया जाता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा। नॉर्वे को पहली रैंक मिलती है, चाइना को बहुत पीछे है, यूएस को आगे है, पचपनवा रैंक है, पाकिस्तान को भारत से अच्छी रैंकिंग प्रदान की गई है, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे औद्योगिक उत्पादन सूचकांक के बारे में, आईआईपी आई थिंक इसको इंग्लिश में कहा जाता है, ठीक है। तो औद्योगिक उत्पादन सूचकांक जो है अर्थव्यवस्था में विकास की दर का एक माप है ये, और इसको केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा मासिक आधार पर प्रकाशित किया जाता है। आधार वर्ष 2011-12 है। अब हम बात करेंगे अतानु चक्रवर्ती के बारे में, कौन है ये? एचडीएफसी बैंक के अध्यक्ष के रूप में फिर से इनकी नियुक्ति हुई। फिर से का मतलब ये पहले भी इसके अध्यक्ष थे, तो दोबारा इसकी इनकी नियुक्ति हुई है।
अब हम गाइज यहाँ पे बात करेंगे मैप के बारे में, जो समाचार में चर्चा में थे उनके बारे में बात करते हैं, जो स्थान चर्चा में थे समाचार में तो उनके बारे में बात करते हैं। देखिए पुलिकट लेक चर्चा में थी तो मैप में लोकेशन देख लेना, ये पुलिकट लेक है यहाँ पे, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट लेक है ये भारत की पेंगोंग लेक यहाँ देखने को मिलेगी, वुलर लेक देखने को मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे चिलिका देखने को मिलेगी और ये आपको मणिपुर में लोकटक लेक भी देखने को मिलेगी, ठीक है। इंदिरा सागर के बारे में बात करें तो मध्य प्रदेश में है। अब हम बात करेंगे वियतनाम के बारे में। देखिए वियतनाम के बारे में गाइस बात करें तो इसको यहाँ पे ऊपर आपको चाइना दिखाई देगा और यहाँ पे लाओस है और ये आपको फिर कंबोडिया नजर आएगा और इधर साउथ चाइना सी है। तो देखिए जो भी देश चर्चा में रहते हैं उनके पड़ोसी देशों को बिल्कुल देख लेना कौन कौन से देश की सीमा टच करती है। अब हम बात करेंगे ईरान के बारे में। कमेंट करके बताओ ईरान की जो बाउंड्री है, ईरान की जो सीमा है उसको कितने देशों की सीमा टच करती है। तुर्कमेनिस्तान है, अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, इराक है, टर्की है, आर्मेनिया है और अजरबैजान, अजरबैजान है, ठीक है। ये कैस्पियन सी है। इसी के साथ गाइस देखिए आपको हमारा हिंदी माध्यम में ये हमारा एक प्रयास है करंट अफेयर का, जिसमें हम The Hindu newspaper और पीआईबी जो सरकार की सरकारी वेबसाइट है उसको लेके आने के लिए एक प्रयास है हमारा। आपको कैसा लगता है जरूर कमेंट करके बताइएगा। मिलेंगे एक नए दिन के साथ, तब तक के लिए हैव ए ऑसम डे। शुभ का।